यूपी में सियासत क्या करवट ले रही है, पर्दे के पीछे क्या खिचड़ी पक रही है और राष्ट्रीय लोकदल के लिए क्या नए उम्मीदों के द्वार खुल रहे हैं, इसी पर हम बात कर लेते हैं। आरएलडी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं रोहित जाखड़ जी। रोहित जी, एक चीज आपसे जानना चाहूंगा, निकाय चुनाव के नतीजे तो आ गए हैं, 2024 की तैयारियों में आप सब लोग जुटे हुए हैं, क्या चल रहा है?
देखिए, आदरणीय जयंत चौधरी जी लगातार किसान कमेरे वंचित बेरोजगारों की एकजुटता के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, चाहे वो किसान आंदोलन की बात हो, चाहे अग्निवीर की व्यवस्था को लागू करने के विरोध की बात हो, चाहे वो बेरोजगारों की बात हो, चाहे वो गन्ने की बात हो, हमेशा मुखर होकर सरकार की आंखों में आंखें डालकर उन्होंने जवाब मांगा है। और निश्चित ही जमीन पर आम जनमानस में भावना है कि अगर हमारी बात कोई उठा सकता है तो आदरणीय जयंत चौधरी जी मुखरता से बात को उठा भी सकते हैं और मनवा भी सकते हैं।
अच्छा, निकाय चुनाव के जो नतीजे आए, कहीं ना कहीं आपने देखा कि जो गठबंधन में रार थी, गठबंधन में तकरार थी, उसके बाद जो निकाय चुनाव के नतीजे आए वो किस तरीके के रहे? क्यों राहें तो अलग अलग नजर आ रही थी, कहने को गठबंधन नजर आ रहा था।
देखिए, निकाय चुनाव जमीनी हकीकत में कार्यकर्ताओं की भावनाओं का चुनाव है। हर कार्यकर्ता चुनाव लड़ना चाहता है और गठबंधन के सापेक्ष कुछ चीज़ें त्यागनी पड़ती हैं। इस कारण से आम कार्यकर्ता की भावना को देखते हुए जयंत चौधरी जी ने पूरे निकाय चुनाव से अपने आप को किनारे रखा और कार्यकर्ताओं ने मजबूती से जमीन पर मेहनत कर कर किसान कमेरे वंचित बेरोजगार को एकजुट कर कर एक जबरदस्त उत्साह के साथ परिणामों में परिवर्तित किया है और जो परिणाम आए हैं वो सुखद हैं। हालांकि शहरी क्षेत्र में जो हुआ वो अगर मेयर की सीटों पर लोकदल अपने सिंबल पर लड़ता तो परिणाम और भी बेहतर हो सकते थे, लेकिन ग्रामीण परिक्षेत्र में हमने बहुत अच्छा किया है और हमें उम्मीद है कि 2024 के चुनाव में हम इससे बेहतर और निर्णायक परिणाम देंगे।
2024 की बात करें तो एक चर्चा चल रही है कि, कि नए गठबंधन की सुगबुगाहट हो रही है कि कांग्रेस भी आ सकती है, कांग्रेस के साथ जा सकते हैं। जिस तरीके से राहुल गांधी की पदयात्रा निकली थी उसमें आरएलडी कार्यकर्ताओं ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, स्वागत किया था, तो ये जो पर्दे के पीछे कहानी चल रही है क्या है? क्या वाकई कुछ ऐसा चल रहा है कि नई उम्मीदों के द्वार कांग्रेस के साथ?
देखिए, पर्दे के पीछे कुछ नहीं है। राहुल गांधी जी ने भारत में जो यात्रा निकाली वो लोगों को जोड़ने की यात्रा थी और सरकार से सवाल पूछने की यात्रा थी। तो इसलिए जयंत चौधरी जी हर उस दल का समर्थन करते हैं जो सरकार की आंखों में आंखें डालकर आम जनमानस के हितों के सवाल पूछे और उसके लिए तटस्थ हो सके। और रही बात गठबंधन की, ये राजनीतिक गठबंधन जब चुनाव आते हैं तो बहुत चर्चाएं होती हैं। ये 24 अभी दूर है, लेकिन जमीन पे कार्यकर्ता पूरी तरह मुस्तैद हो चुके हैं। हमारा समरसता अभियान 19 मई से शुरू हो रहा है, जिसमें आदरणीय जयंत चौधरी जी लगातार हर जिले में दो दिन का समय देंगे, गांव-गांव जाएंगे और आप परिणाम देखेंगे कि अब हम और राष्ट्रीय लोकदल का कार्यकर्ता एक भी दिन शांति से नहीं बैठने वाला है। और जो किसान, कमेरे, वंचित, बेरोजगारों के मूल मुद्दे हैं, हम सरकार को मूल मुद्दों पे सवाल पूछेंगे और मूल मुद्दों पे ही इंटैक्ट छोड़ेंगे। आप ये समझ लें कि ध्रुवीकरण की राजनीति उत्तर प्रदेश से पलायन कर जाएगी।
अखिलेश साथ रहेंगे या कोई और भी साथ आ जाए?
देखिए, अभी जो गठबंधन है वो सबके सामने है और जो 24 के नज़दीक आते आते गठबंधन बड़ा स्वरूप लेगा, क्योंकि ये राष्ट्रीय राजनीति की बात है। हम कांग्रेस के साथ राजस्थान में फिलहाल गठबंधन में हैं, तो गठबंधन के बड़े नेता जैसा तय करेंगे वैसा आपके समक्ष सब स्पष्ट होगा। और उम्मीद है कि जिस तरीके से ममता बनर्जी ने, जी ने भी शुरुआत करी है, तो कुछ ना कुछ विपक्ष की एकजुटता पे जो नीतीश कुमार जी काम कर रहे हैं, ये चौधरी चरण सिंह जी का वृक्ष है जो लगातार चा, चाहे वो बिहार हो, झारखंड हो, उड़ीसा हो, बंगाल हो, वो सब इकट्ठे हो सकता है एक छतरी के नीचे आए, एक वृक्ष के नीचे आए, और उसका नेता कौन होगा, उस एकजुटता में चेहरा कौन होगा, ये तो गठबंधन जो बनेगा उसमें तय होगा। लेकिन तटस्थ होकर विपक्ष की एकजुटता की हम प्रयास करेंगे। आदरणीय जयंत चौधरी जी ने पहले भी कहा है कि एक जैसी समान मानसिकता के लोग एकजुट होकर भारतीय जनता पार्टी की दमनकारी और विभाजनकारी नीतियों के खिलाफ तटस्थ होकर लड़ेंगे और निश्चित ही चुनाव के नतीजे सुखद होंगे, निर्णायक होंगे और हमारे पक्ष में होंगे।
अच्छा, एक चर्चा तो ये चल रही है ना कि जिस तरीके से निकाय चुनाव के नतीजे आए, आपने देखा Meerut के देख लीजिए, ए I am I am कितनी बड़ी संख्या में, करीब एक लाख अट्ठाईस हजार वोट ले गए, कई और ऐसी सीटें रही। आपको नहीं लग रहा कि मुस्लिम कहीं ना कहीं अखिलेश यादव से छिटक रहा है, तो उसकी वजह से आपको दिक्कतें हो सकती है 2024 में?
देखिए, आप परिणाम देखेंगे, जहां जहां राष्ट्रीय लोकदल समाजवादी पार्टी का गठबंधन जमीन पे काम किया है, वहां वहां ना तो बहुसंख्यक में बिखराव है, ना अल्पसंख्यक में बिखराव है। सब लोग एकजुट रहे हैं और एकजुट होकर आ, सरकार की आंखों में आंखें डालकर, सरकार के विपरीत वोट डालकर अपने प्रत्याशियों को जिताने का काम किया है।
BJP का रास्ता रोक पाएंगे?
पूर्व में भी BJP का रास्ता हम ही लोग रोक पाए हैं और आगे भी हम ही लोग रोक पाएंगे। निश्चित ही किसान, कमेरे, वंचित, बेरोजगारों के जो मूल मुद्दे हैं, सरकार को उन पे बात करनी पड़ेगी, गन्ने के भुगतान पे बात करनी पड़ेगी, जो खाद की कमी है उस पे बात करनी पड़ेगी, बिजली के मूल्य पे बात करनी पड़ेगी और हर उस बेरोजगारों की जो लगातार नौकरियां निष्पादित होती हैं और उनके पेपर आउट हो जाते हैं, उस पर भी सवाल पूछना पड़ेगा। अभी कर्नाटक में भ्रष्टाचार के मुद्दे पे सरकार चली गई है, तो भ्रष्टाचार की अता उत्तर प्रदेश में भी है और राष्ट्र के सभी प्रदेशों में है। निश्चित ही जहां जहां भारतीय जनता पार्टी अब शासन कर रही है, लगातार उनका क्षेत्र सिकुड़ रहा है और 24 में निर्णायक परिणाम आपको देखेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, रोहित जाखड़ हैं आरएलडी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और सीधा कह रहे हैं कि गठबंधन एक बड़ा स्वरूप ले सकता है। इशारों इशारों में बहुत कुछ कह दिया, लेकिन देखना यह होगा कि आखिर इस नए स्वरूप के बाद सियासत कितनी बदलती है और BJP के विजय रथ को कितना रोक पाती है। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, Meerut.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।